Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर ब्यूटीफुल हेयर स्टाइल की वीडियो शेयर करने लगी हूँ, जिसमें मैंने रेड कलर के रबड़ बैंड का यूज़ किया है। बहुत ही सुंदर एंड ईजी हेयर स्टाइल है। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब, क्योंकि आप सब वैसे भी Jashan की वीडियो को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो होप गाइस आपको ये वाली वीडियो भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो गाइज़, मैंने Jashan के अच्छी तरह से ऑयलिंग की हुई है और मैंने बालों में से सारे टेंगल्स को अच्छी तरह से रिमूव कर लिया है, क्योंकि कोई भी हेयर स्टाइल करने के लिए, कोई भी ब्रेड बनाने के लिए सबसे पहले तो बालों में अच्छी तरह से टेंगल्स जो हैं वो रिमूव होने चाहिए। और बिना ऑयलिंग के तो Jashan के बालों में कॉम्बिंग मैं कर ही नहीं सकती हूँ, क्योंकि उसके बाल बहुत ज़्यादा हैवी हैं, लेंथ बालों की बहुत ज़्यादा लंबी है और बाल काफ़ी ज़्यादा हैवी हैं, बिल्कुल हाथ में नहीं आते हैं, इसीलिए ऑयलिंग करके ही उसके बालों पर अच्छी तरह से मैं कॉम्बिंग करती हूँ। तो देखिए गाइस, सबसे पहले मुझे पॉनीटेल करनी है, हाई पॉनीटेल करनी है। Jashan के बाल बहुत ज़्यादा हैवी हैं तो हाई पॉनीटेल करनी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है उसके बालों पर। Jashan के बाल तो दिन भर दिन और ज़्यादा लंबे हो रहे हैं, उसके बालों की लेंथ बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है। Jashan की अगर आप स्टार्टिंग वाली वीडियोस देखेंगे ना, दो साल पहले की, एक या डेढ़ साल पहले की वीडियोस, तो उसमें Jashan के बाल ना इतने लंबे नहीं हैं, बट अगर आप अब की वीडियोस देखेंगे ना, इसमें Jashan के बालों की लेंथ इतनी इंक्रीज़ हुई है इन दो सालों में। पहले की वीडियोस में और अब की वीडियोस में आपको पूरा फ़र्क पता लगेगा कि Jashan के बालों की लेंथ बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है। उसके बाल इतने ज़्यादा हैवी हो गए हैं कि पॉनीटेल करना या ब्रेड बनाना तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तो देखिए, मैंने मोटे वाले रबड़ बैंड का यूज़ किया है, क्योंकि पतले वाले रबड़ बैंड तो उसके बालों में आते ही नहीं है। अगर मैं डाल दूँ तो वो बिल्कुल नीचे ही आई जाएंगे। पहली बात तो फोल्ड ही नहीं वो होता है। आप देख सकते हैं पॉनीटेल करना कितना ज़्यादा मुझे मुश्किल लग रहा है। मोटे वाले रबड़ बैंड से बाल अच्छी तरह से सिक्योर हो जाते हैं। तो आज मैं जो ब्रेड बनाऊंगी ना, बहुत ही इजी है ये वाली ब्रेड बनाना। आप चाहे तो इसमें किसी भी हेयर एसेसरी का यूज़ कर सकते हैं, आर्टिफिशियल फ्लावर का यूज़ कर सकते हैं। इस ब्रेड को और भी ज़्यादा अच्छी तरह से डेकोरेट कर सकते हैं। तो मैंने Jashan के बालों पर बहुत ज़्यादा ऑयलिंग की हुई है। आपको अगर ये वाला हेयर स्टाइल करना है ना, आप चाहें तो ड्राई हेयर में ये वाला हेयर स्टाइल बना सकते हैं या सीरम का आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें ना मैंने रेड कलर के पतले पतले रबड़ बैंड का यूज़ किया है। तीन इससे चार रबड़ बैंड यूज़ हुए हैं, क्योंकि Jashan के बालों की लेंथ लंबी है तो तीन चार बार ये वाले रबड़ बैंड का यूज़ हुआ है।
सबसे पहले देखिए इस तरह से थोड़े से गैप पॉनीटेल की छोड़ के उसके बाद आपको ये रेड वाला ऐसे मैंने रबड़ बैंड डाला है और इसमें से बाकी के बालों को निकाल देना है। बड़ा ही प्यारा, बड़ा ही सुंदर ये वाला हेयर स्टाइल लगेगा। अगर आप अपने या अपनी बेटी के ये वाला हेयर स्टाइल कर रहे हैं ना तो आप किसी भी असेसरी का यूज़ कर सकते हैं, उससे ना इसकी लुक और भी ज़्यादा अच्छी आएगी, आपका हेयर स्टाइल बड़ा ही प्यारा लगेगा। तो देखिए इस तरह से ना आपको बालों को बीच में से निकाल देना है तो बड़ी सुंदर लुक आएगी। आप अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग रबड़ बैंड यूज़ कीजिए। Jashan के बाल तो लंबे हैं तो तीन से चार बार तो रबड़ बैंड यूज़ हो ही गए थे। बड़ी सुंदर ये वाला हेयर स्टाइल लगता है। आप किसी भी तरह से इस हेयर स्टाइल को कैरी कर सकते हैं, किसी भी आउटफिट के साथ आप ये वाले हेयर स्टाइल को कैरी कर सकते हैं। मैंने जस्ट आपको एक तरीका बताया कि आपको ये वाली ब्रेड कैसे करनी है। अगर आप अपने या अपनी बेटी के ये वाला हेयर स्टाइल कर रहे हैं तो आप और भी अच्छी तरह से ये वाले हेयर स्टाइल को कर सकते हैं। मैं जस्ट वीडियो बनाने के लिए आपके साथ ये वाली वीडियो हेयर स्टाइल की शेयर करती हूँ। कभी भी Jashan घर पे ऐसे नहीं रहता है, जैसे ही वीडियो ख़त्म होती है उसी टाइम मैं उसके ब्रेड को ओपन कर देती हूँ और उसके जूड़ा करती हूँ। सिर्फ आपके लिए ही मैं ये वाली वीडियो बनाती हूँ, तो प्लीज़ गाइज़ आप भी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि आप सब वीडियो ज़रूर देखते हैं बट वीडियो को लाइक भी नहीं करते और चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करते हैं। तो होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी और वीडियो को आप लाइक भी ज़रूर करेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने रबड़ बैंड डाले हैं। Jashan के बालों में ऑयल बहुत ज़्यादा लगा हुआ है तो ये वाली हेयर स्टाइल की लुक इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं आई है, बट आप इसे और भी अच्छी तरह से कैरी कर सकते हैं, इसे और भी अच्छी तरह से बना सकते हैं, इस पर किसी भी एसेसरी का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए गाइज़ ये वाली ब्रेड कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है और Jashan के बाल तो इतने लंबे हैं ना कि उसमें चाहे मैं दो रबड़ बैंड और भी डाल देती तो वो भी उसके बालों में आ ही जाने थे। तो देखिए लास्ट में इस हेयर स्टाइल की लुक कुछ इस तरह से आई है। बहुत ही इजी है ये वाला हेयर स्टाइल करना। आप इस पर किसी भी एसेसरी का यूज़ कीजिए, आर्टिफिशियल फ्लावर का यूज़ कीजिए तो आपकी ये वाली ब्रेड और भी ज़्यादा सुंदर लगेगी। तो गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो कैसी लगी, आपको ये वाला हेयर स्टाइल कैसा लगा, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये वाला हेयर स्टाइल कैसा लगा और आप कौन-कौन सी वीडियोस देखना चाहते हैं ये भी मुझे बताना। होप गाइज़ आपने वीडियो को अभी तक लाइक ज़रूर किया होगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया होगा।
तो देखिए गाइज़ लास्ट में ब्रेड की लुक कुछ इस तरह से आई है। तो गाइज़ जैसे ही मेरी वीडियो ख़त्म होती है ना, उसी टाइम मैं ब्रेड को देखिए ओपन कर रही हूँ। बिल्कुल भी मेरा बेटा घर पे हेयर स्टाइल मैं उसके बिल्कुल भी नहीं करती हूँ। जैसे ही हेयर स्टाइल की वीडियो ख़त्म हुई है, उसी टाइम मैं उसके जूड़ा कर देती हूँ। तो होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और हो सके तो वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी कर देना। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी। तब तक के लिए thank you, bye.